कच्छप आवतार, कूर्म आवतार को कच्छप आवतार कच्छप आवतार भी कहते हैं। कूर्म आवतार में भगवान विश्नु ने कशीर सागर के समुद्र मंथन के समय मंदर परवत को अपने कवच पर संभाला था। इस प्रकार भगवान विश्णू, मंदर पर्वत और वासु की नामक सर्प की सहायता से देवों अवसुरों ने समुद्र मन्थन करके चौदा रतनों की प्राप्ती की। इस समय भगवान विश्णू ने मोहिनी रूप भी धारन किया था। इस समय भगवान विश्णू ने मोहिनी पद्मपुरांट ड्रमकषड आठ में वर्नन हैं कि इंद्र ने दुर्वासा द्वारा प्रदत्त पारिजा तक माला का अपमान किया तो कुपित होकर दुर्वासा ने शाप दिया, तुम्हारा व्यभव नश्ठ होगा। परिनामस्वरूप लक्ष्मी समुद्र में लुप्थ हो गई, ततपश्चात विश्णू के आदेशनुसार देवताओं तथा दैत्यों ने लक्ष्मी को पुन प्राप्त करने के लिए मंद्राचल की मथानी तथा वासुकी की दोर बनाकर क्षिर सागर का मंथन किया, मंथन क करते समय मंद्राचल रसातल को जाने लगा तो विश्णू ने कच्छप के रूप में अपनी पीट पर धारन किया और देव दानवों ने समुद्र से अम्रितेवं लक्ष्मी सहित 14 रतनों की प्राप्ती करके पूर्ववत वेभव संपादित किया, पभी धारन किया था, व वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद